जैसा कि आप सभी जानते हैं कि क्लास 10th की बोर्ड परीक्षा 17 फरवरी से और आपके क्लास 12 की बोर्ड परीक्षा 1 फरवरी से बिहार बोर्ड शुरू करने जा रहा है। वैसे में exam center को लेकर नोटिफिकेशन बिहार बोर्ड की तरफ से निकलकर सामने आना शुरू हो चुका है। आज जो आपके exam center से संबंधित नोटिफिकेशन सामने आया हो उसको समझेंगे। यह नोटिफिकेशन आपके लिए कितना आवश्यक है, इन सभी बातों की चर्चा करने वाले हैं। तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel AR career point पर। यदि आप इस चैनल पर नए हो तो बिहार बोर्ड से जुड़ी कोई भी खबर सबसे पहले सही और सटीक विश्लेषण के साथ देखने के लिए इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। साथ ही साथ इस क्लास को लाइक कर दीजिए, क्योंकि कोई भी बिहार बोर्ड से खबर होता है, चाहे वो कितना हो छोटी खबर हो चाहे बड़ी खबर हो, उन सभी खबर पे हम आपके लिए चर्चा करते हैं और साथ ही साथ आपको ये भी उसका विश्लेषण करके बताते हैं कि इस खबर से आपको क्या समझना चाहिए। देखते हैं आज के खबर क्या है और इस खबर के क्या है मायने। तो सबसे पहले एक नोटिफिकेशन आया है जिसमें बताया जा रहा है बिहार बोर्ड के द्वारा कि इस साल परीक्षार्थी आपके क्लास 10th और आपके क्लास 12 में परीक्षा में भाग ले रहे हैं और 3 साल का आंकड़ा यहाँ पे जारी किया गया है कि इससे ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। बस आपको यहाँ से एक ही बात समझना है कि 2020 की अपेक्षा इस साल क्लास 10th में अर्थात कि मैट्रिक में करीब करीब 6000 परीक्षार्थी ज़्यादा शामिल होंगे और क्लास 12 में आपका करीब करीब 9000 परीक्षार्थी ज़्यादा 12वीं क्लास में शामिल हो रहे हैं पिछले साल का। और भी आंकड़ा जो आप चाहे तो अपने सुविधा अनुसार इसको पढ़ भी सकते हैं। और यहाँ पे आइए जो देखते हैं सेंटअप एग्जाम से संबंधित जो आज के पेपर में देखिए छपा हुआ है नोटिफिकेशन, यहाँ पे क्या कह रहा है, इंटर परीक्षा जिले में 4 आदर्श केंद्र। अगले वर्ष होने वाले इंटर परीक्षा को लेकर जिले में 4 आदर्श केंद्र बनाए जाएंगे। ये सभी केंद्र निर्धारित किए जाने वाले केंद्रों में से ही बेहतर आधारभूत संरचना वाले स्कूलों और कॉलेजों को आदर्श केंद्र बनाया जाएगा। इसे लेकर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने जिला शिक्षा पदाधिकारी को निर्देश जारी किया है। इसमें सोशल डिस्टेंसिंग से लेकर अन्य मानकों को सख्ती से पालन होगा। अब देखिए एक खबर आज का है और एक और खबर आपके सेंटर परीक्षा संबंधी देखिए कल के भी पेपर में छपा था कि मैट्रिक को 54 तो इंटर को 49 परीक्षा केंद्र बनाए गए। तो ये भी कल की खबर में छपा था, बट मैं सोच रहा था एक दो और नोटिफिकेशन और सामने आए तब आपको बताया जाए कि क्या है इस नोटिफिकेशन के मायने। इस दोनों नोटिफिकेशन से जो बात आपको समझना है वो ये है कि बिहार बोर्ड आपके बोर्ड परीक्षा के लिए सेंटर की तैयारी शुरू कर दिया है और बिहार बोर्ड ये चाहता है कि जो समय फिक्स किया गया आपके परीक्षा में उसमें कोई डिले ना हो और बिल्कुल टाइम पे आपके परीक्षा होगा। तो आपको 2-3 बात इस नोटिफिकेशन से समझना है। सबसे पहली बात कि आपका परीक्षा बिल्कुल समय पे होगा और दूसरा कि आप जानते हैं कि इस साल एक कोविड-19 की महामारी और साथ ही साथ यहाँ पे आप जो आंकड़ा देख रहे हैं कि पिछले साल से ज़्यादा क्लास 12 और क्लास 10th में दोनों में परीक्षार्थी शामिल होंगे। तो इसको लेकर और सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर पिछले साल के मुकाबले में इस साल कुछ ज़्यादा ही exam center बनाया जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ से आपको एक और बात समझना है कि कुछ बच्चों को लग रहा था कि जैसे सेंटर परीक्षा में सोशल डिस्टेंसिंग का कोई ख्याल नहीं रखा गया वैसे ही होगा फाइनल बोर्ड परीक्षा में, बट वैसा होने वाला नहीं है। आपके स्वास्थ्य की भी अच्छा से ख्याल रखेगा बिहार बोर्ड परीक्षा में, आपके लिए ज़्यादा सेंटर बनाया जा रहा है। तो इस खबर से सबसे महत्वपूर्ण बात जो आपको समझना है कि सेंटर की तैयारी का मतलब होता है कि बिहार बोर्ड आपके परीक्षा के लिए अंतिम तैयारी करना शुरू कर दिया है। तो आपको भी अपने तैयारी को अंतिम दिशा में लेकर जाना चाहिए क्योंकि परीक्षा बिल्कुल समय पे होगा। और इसके बाद अब आपको थोड़ा और इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि देखिए हर शहर से आपके exam center की खबर निकलकर सामने आ रही है। तो जैसे ही सभी जिला में बिहार के सेंटर की तैयारी हो जाएगा वैसे ही बिहार बोर्ड एक ऑफिशियली नोटिफिकेशन जल्द ही जारी करेगा और उसमें बता दिया जाएगा कि आपका सेंटर कहाँ पे, आपके किस शहर में और किस स्कूल में इस साल जाने वाला है। आज की इस नोटिफिकेशन से एक चीज़ आपको सबसे महत्वपूर्ण जो समझ कर रखना वो है कि आपका बिल्कुल परीक्षा समय पर होगा और आपको कोविड-19 से सुरक्षा के बचाव नियमों का पालन करते हुए सेंटर पिछले साल की अपेक्षा ज़्यादा बनाया जाएगा। फिर कोई भी छोटा या बड़ा नोटिफिकेशन बिहार बोर्ड के द्वारा जारी होगा तो उस नोटिफिकेशन को लेकर हम जरूर समझेंगे कि उस नोटिफिकेशन से आपको क्या समझना चाहिए। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।